सो, दोस्तों यार NIC के एग्जाम का इंतजार बच्चे बहुत ज्यादा दिन से कर रहे थे। कहीं ना कहीं यूट्यूब के ऊपर भी बच्चे पूछते रहते थे, सर NIC का पेपर कब होने वाला है, सर उसकी डेट कब अनाउंसमेंट होने वाली है, सर कुछ आइडिया हो तो दे दीजिए। तो मैं बच्चों को पहले ही बताता था दोस्तों नवंबर में एग्जाम होने की पॉसिबिलिटी है और नवंबर में एग्जाम हो सकता है। तो दोस्तों आज ही यानी 29 सितंबर को अभी अभी कुछ देर पहले ही दोस्तों अनाउंसमेंट हो चुका है, यानी एग्जाम कब होगा। अब NIC में यार इस बार बहुत ही बंपर वैकेंसी निकाली गई थी, 596 वैकेंसीज थी और जिसके अंदर तीन पोस्ट थी। तो पहली पोस्ट थी हमारे पास साइंटिस्ट बी की, उसके बाद थी साइंटिफिक ऑफिसर की और उसके बाद हमारे पास टेक्निकल असिस्टेंट की। तो दोस्तों यानी इन तीनों एग्जाम की जो डेट है वो अनाउंसमेंट हो चुकी है। अब देखो यदि मैं बात करूं दोस्तों यहां पे साइंटिस्ट बी की, तो यार साइंटिस्ट बी का जो एग्जाम है दोस्तों वो आपका यानी होने वाला है फोर्थ नवंबर को, चार नवंबर को आपका एग्जाम होगा और एग्जाम की जो टाइमिंग रहेगी वो रहेगी nine A M to twelve P M, यानी तीन घंटे का दोस्तों ये पेपर रहेगा और ये दो शिफ्ट में पेपर होने वाला है साइंटिस्ट बी का, यानी पहली शिफ्ट होगी nine A M to twelve P M तीन घंटे और दूसरी शिफ्ट होगी तीन बजे से छह बजे तक। तो कुछ बच्चों का पेपर जो भी जिस भी बच-, जिन भी बच्चों ने साइंटिस्ट बी के लिए चूज किया है तो उनका पेपर की जो डेट है वो चार नवंबर ही रहेगी। कुछ बच्चों का पेपर होगा नौ से बारह वाले स्लॉट में और कुछ बच्चों का पेपर होगा तीन बजे से छह बजे वाले स्लॉट में, लेकिन डेट दोस्तों इस साइंटिस्ट बी के लिए एक ही रहने वाली है, चार नवंबर। अब एक्चुअली क्या हुआ था, इसमें सारे बच्चों ने ही दोस्तों क्या किया था, फॉर्म फिल किया था सारी पोस्ट के लिए। जिस बच्चे ने साइंटिस्ट बी के लिए फॉर्म फिल किया था उस बच्चे ने यहां पे हमारे पास साइंटिफिक ऑफिसर के लिए भी फिल किया था, उसने टेक्निकल असिस्टेंट के लिए भी फिल किया था। तो सबसे अच्छी बात यह है कि यार इन्होंने डेट जो है वो अलग-अलग रखी है। बच्चों को कहीं ना कहीं ये कंफ्यूजन था ऐसा ना हो जाए कि एक ही दिन के अंदर ये तीनों एग्जाम हो जाएं और सर तीन-तीन घंटे के पेपर हैं तो बहुत डिफिकल्ट हो जाएगा हमको मैनेज करने के लिए। तो दोस्तों यहां से हमारे पास जो साइंटिफिक ऑफिसर का जो एग्जाम है या हमारे पास ये एग्जाम है दोस्तों पांच नवंबर में, यानी ये हमारे पास पांच नवंबर को होगा। इसका टाइमिंग भी नौ से बारह बजे है, यानी तीन घंटे का ही पेपर होगा ये भी। और दूसरा स्लॉट इसका three P M to six P M है, यानी ये हमारे पास एग्जाम जो हमारे पास साइंटिफिक ऑफिसर का है पांच नंबर को होगा और इसकी डेट दोस्तों यानी हमारे पास टाइम जो रहेगा दो स्लॉट में पेपर होने वाला है, नौ से बारह और हमारे पास एक तीन बजे से छह बजे तक। इसके अलावा हमारे पास यदि बात करें टेक्निकल असिस्टेंट की तो इसका पेपर दोस्तों छह नवंबर को होने वाला है और इसकी भी टाइमिंग दोस्तों हमारे पास nine A M to twelve P M, three P M to six P M, तो यानी दो स्लॉट में रखा गया है because form बच्चों ने थोड़ा ज्यादा फिल किए हैं और यानी ये जो एग्जाम है वो बहुत कम सेंटर पे इंडिया के अंदर होता है, जैसे कि आप सब लोगों को पता है। तो मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट्स ने दिल्ली ही सेंटर चूज किया होगा, है, ठीक है। तो यानी इसीलिए इसकी डेट अलग-अलग रखी गई है। तो ये सबसे अच्छी फायदे की बात है। यदि आप किसी दूसरी सिटी से भी ट्रेवल कर रहे हो दिल्ली के लिए तो तीन दिन आप यहां रुकिए और तीन दिन में अपने पूरे एग्जाम देके आप उसके बाद वापस जा सकते हैं। तो दोस्तों इसके लिए ऑलरेडी हमारा कोर्स भी आया था NIC के रिगार्ड, NIC के लिए, जिसमें हमने बहुत ही इन डेप्थ सिलेबस भी कवर किया था, ठीक है।
इसके अलावा जैसे ये डेट अनाउंसमेंट हुई है तो हम यूट्यूब पर भी कुछ बच्चों के लिए कुछ सेशंस लेके आएंगे, प्रैक्टिस सेशन, ठीक है, और पेड कोर्स के अंदर भी कुछ प्रैक्टिस सेशन हम दोस्तों लेके आएंगे। So thank you so much.